ये skills के service parameter देखने के लिए और alter करने के लिए आपको on करने के बाद mode hold करके रखना है उसके बाद पहला parameter आएगा carrot अगर carrot को yes और no करेंगे तो carrot आएगा या नहीं आएगा अभी yes किया होगा है मतलब carrot आएगा फिर आप tear का button दबाईए तोला का parameter आएगा तोला को भी yes no करेंगे तो वो parameter दिखेगा या नहीं दिखेगा mode दबाने के बाद फिर आएगा auto zero tracking ये अभी है 0.5D ये company setting है original इसको आप 1.1.0D 1.5D 2.0D और 3.0D कर सकते हैं ये जब कांटा रनिंग कर रहा है तो इसको आप बढ़ा बढ़ा के इसको कांटे को stable कर सकते हैं factory setting 0.5 ये उसको रहने दीजिए ideal condition में उसके बाद 0S आएगा S माने show और L माने lock ये दस मिली का कांटा है तो 50 मिली तक वो L होगा तो कांटा 50 मिली तक दिखाएगा ही नहीं वजन ये वजन रखा वजन उठाया अगर एक है अंदर तो एक नहीं दिखाएगा 50 मिली तक वो नहीं दिखाएगा तो वो factory setting होता है show उसके बाद आता है stability parameter उसको आप 0 से लेके 1,2,3,4,5,6,7,8,9 कर सकते हैं factory setting no है उसके बाद आएगा hold hold मतलब कि जब वजन कांटे के उपर रखते हैं तो उसको hold करके रखता है ये अभी no किया हुआ है factory setting no है तो hold करेंगे अगर तो वजन जो भी होगा तो वजन रखने के बाद वो stable हो जाएगा और वो hold करने के बाद वजन इदर उदर नहीं होगा याने आदे घंटे के बाद भी वजन वहीं का वहीं रहेगा सेम वजन काटा दिखाता जाएगा अगर उसके उपर आप 10 ग्रम रखेंगे तो 10 ग्रम भी बताएगा और उसके बाद 10 ग्रम hold करेगा 10 ग्रम निकालेंगे तो जो और इदर बजने वो वापस आएगा और फिर से hold हो जाएगा फिर auto calibration यह auto calibration जो है वो auto calibration on करने के लिए है यह अभी yes भी है no भी है no करेंगे तो auto calibration कर नहीं सकते आप बाहर से फिर आएगा print है तो print में क्या है कि rs232 port पे यह वजन जो होता है वो print का switch दमाने पर वजन rs232 port पे जाएगा अभी no है तो वजन जाएगा नहीं यह dummy 0 है 600 gram 10 mg के काटे में 0.00 आता है सभी imported skills में तो यह एक और 0 पीछे एक add कर देगा अगर यह dummy 0 yes है तो आएगा no है तो नहीं आएगा factory setting yes है झाएगा तो खु pud identify को झाएगा